नमस्कार दोस्तों, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, एक लाइक ज़रूर करना अगर आपको ये डिज़ाइन और मेरी मेहनत पसंद आई है तो। और यहाँ तक की डिज़ाइन हमने आपको बनाकर बता दी है, आगे की डिज़ाइन आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे, तो आप देखिए। तो हम शुरुआत से दो रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, सॉरी तीन रस्सी उठाएंगे। आप देखिए यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और फिर हम आगे यहाँ पे छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे टोटल नौ रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे छः रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। इसके आगे आप तीन रस्सी दबा पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे। तो इस प्रकार से ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि जब भी मैं इस प्रकार की वीडियो बनाकर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों इस प्रकार की जो डिज़ाइन है वो मैंने आपको शुरू से लेकर लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप बनाकर बताऊंगा। और आपको अगर इसके पिछले वाले कुछ पार्ट हैं शुरू से लेकर लास्ट तक के फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं तो उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। और अगर आप नए वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई है तो इसको वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आप देखिए यहाँ पे शुरुआत से तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और फिर भी तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है। यहाँ पे पांच रस्सी उठाने के बाद में छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी है और सात रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी है इस प्रकार से। अब आगे हम छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबा सॉरी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। आगे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में थोड़ा टाइट कर देंगे इस प्रकार से और टाइट करके हम इस गुंडी को लगा लेंगे इस प्रकार से। अब इस रस्सी को दूसरी तरफ खींचेंगे और दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम लगाएंगे यहाँ पे इस प्रकार से। ये जो दूसरी साइड की गुंडी वो भी हम लगाएंगे। तो हमारी जो चैन है वो इस प्रकार से बनती आएगी और डिजाइन है जो आप देख रहे हो इस प्रकार से बनेगी। तो आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब ये रस्सी हम थोड़ा पास में चिपका कर आगे हम इसको बनाएंगे। अब देखिए शुरू से दो रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। दो रस्सी उठाने के बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे हमने रस्सी को वापस घुमाया है। फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। छह रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे। फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे छह रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और आगे हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे। ये गुंडी लगाने के बाद में हम इस रस्सी को थोड़ा टाइट कर देंगे और इसको कच कस कर बांध देंगे। फिर ये दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी लगा लेंगे इस प्रकार से और ये लगाने के बाद में इसको भी हम टाइट करके बांध देंगे इस प्रकार से। अब ये हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे और इसको चिपकाने के बाद में आगे हम किस प्रकार से बनाते हैं वो भी आप देखें। अब हम शुरू से एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। आगे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे यहाँ पे इस प्रकार से और आगे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और छह रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे यहाँ से, उसके बाद में हम छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, सॉरी एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, आगे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे इस प्रकार से। इस गुंडी को लगाने के बाद में यहाँ पे थोड़ी हम डबल आंटी लगाएंगे ताकि जो ये बीच में थोड़ी बहुत जगह रहती है पाइप के बीच में, वो पाइप बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा और थोड़ा टाइट बनेगा और रस्सी पास पास में आएगी तो दिखने में भी अच्छी दिखाई देगी। तो इस प्रकार से ये डबल आंटी इसलिए लगा ली है। और इस साइड में इस प्रकार से ये जो है डबल आंटी ले लेंगे ताकि दोनों पर जो साइड है वो बराबर हो जाए, आगे पीछे ना रहे इस प्रकार से। और अब इसको हम थोड़ा टाइट कर देंगे। अब हम थोड़ी इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इसकी सहायता से, इस प्रकार से देखिएगा। और अब हम आगे बढ़ाएंगे। तो अब यहाँ पे शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। इस प्रकार से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे भी हम तीन रस्सी दबाकर, सॉरी छः रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे। इस प्रकार से बीच में सेंटर में एक रस्सी दबाई हुई है, फिर तीन रस्सी, पाँच छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में आगे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। इसी प्रकार से हमें तीन रस्सी दबानी है और तीन रस्सी उठानी है। लास्ट में ये जो गुंडी है इसको हमें लगा लेना है। तो जो आपकी डिजाइन जो बनती है वो इस प्रकार से बनेगी। इस डिजाइन की बहुत लोगों ने डिमांड की थी। अब देखिए हम शुरुआत में दो रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, आगे भी हम तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर छः रस्सी दबाएंगे, पांच रस्सी उठाकर छः रस्सी दबाई, फिर एक रस्सी उठाकर छः रस्सी दबाई, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई यहाँ पे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई और आगे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई। फिर इसी प्रकार से ये तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, जिससे ये जो चैन है इस प्रकार से बनेगी और ये जो लहर है हमारी इस प्रकार से ये लहर कटेगी। तो ये देखिए लहर इस प्रकार से हमने वापस मोड़ दी है। तो आप देखिए लहर किस प्रकार से दिखाई देती है। इस प्रकार से इस लहर को घुमाया था। अब ये गुंडी लगाने के बाद में हम दूसरी तरफ से खींचेंगे और फिर ये, ये भी गुंडी लगा लेंगे और इसको लगाने के बाद में हम रस्सी को थोड़ा पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। पास में चिपकाने के बाद में आगे हम इसको किस प्रकार से बनाएंगे वो भी आप देखिए। थोड़ी अच्छी तरह से आपको पास में चिपकाना है। अब देखिए शुरुआत से हम एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, आगे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, इसी प्रकार से तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे हमें चार रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी है, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर ये जो गुंडी है इसको लगा लेना है और आगे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर ये तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है और यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है। फिर ये जो लास्ट में गुंडी है इसको लगा लेना है इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर देंगे और टाइट करने के बाद में हम इस रस्सी को दूसरी तरफ खींचकर ये दूसरी जो गुंडी है इसको भी हम लगा लेंगे। तो इसको लगाने के बाद में हम इसे भी थोड़ा टाइट कर देंगे और फिर ये जो रस्सी है इसको हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब आगे हम इसको किस प्रकार से बनाएंगे वो भी आप देखिएगा। ये जो डिजाइन हमारी बनती हुई आ रही है आप देख सकते हैं। अब हम शुरुआत से तीन रस्सी उठाएंगे और फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। आगे भी हम तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और आगे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर टोटल पांच रस्सी उठानी है और उसके बाद में यहाँ पे चार रस्सी दबाकर एक रस्सी उठानी, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी इस प्रकार से। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। तो इस लाइन में हमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन रस्सी उठानी है और तीन रस्सी दबानी, इसी प्रकार से चलाना है। केवल बीच में जो सेंटर है वहाँ पे एक रस्सी उठानी है और उसको दोनों तरफ चार चार रस्सी दबाकर ये जो आगे की जो पांच रस्सी वो उठानी है। तो इस प्रकार से ये जो डिजाइन है बनेगी और बाकी पूरी पूरी लहर में हमें तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी ताकि ये जो इस प्रकार की डिजाइन है वो बनती जाए। तो अब ये इसको थोड़ा सा टाइट कर देंगे, फिर ये दूसरी तरफ खींचेंगे इस प्रकार से और इसको भी हम टाइट कर लेंगे।
इस प्रकार से। अब हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे और आपको लास्ट में एक रस्सी और चलाकर बता देंगे ताकि आपको ये समझ में आ जाए डिजाइन, और आगे का जो वीडियो है वो हम कल बनाएंगे। तो आप देखिए अब हम एक रस्सी और चला लेते हैं आपको दिखाने के लिए कि इसको हम इस रस्सी को थोड़ा ध्यान से रखें, हम चेंज करेंगे। शुरुआत से तीन दो रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई, आगे भी तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाई, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर टोटल आठ रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर फिर आठ रस्सी उठाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब हमें तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी और आगे भी तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाकर ये जो कुंडी है इसको लगा लेना। तो आप देखिए इस प्रकार से ये जो डिज़ाइन है वो हमारी बन रही बन रही है। तो आपको ये डिज़ाइन किस कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर ये डिज़ाइन आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि जब भी इस प्रकार के वीडियो मैं बनाकर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप उसको देख सकें। तो ये देखिए हम इसको पास में चिपका देते हैं, फिर ये आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन है हमारी इस प्रकार से बनी है। आप देखिए ऊपर की तरफ लगे हैं और इस साइड में भी ये देखिए, और ये बीच में हम इस प्रकार से बनाएंगे, इसके जैसा यहाँ पे नीचे आएगा। तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आपको डिज़ाइन कैसी लगी। ये इस प्रकार की जो डिज़ाइन है ये नई डिज़ाइन है। तो आप देखिए यहाँ पे भी ये इस प्रकार का फूल है और इस साइड में भी है और बीच में हम बना रहे हैं। तो इस प्रकार की डिमांड थी लोगों की, मेरे को कमेंट आ रहे थे, तो मैंने इस प्रकार की जो डिज़ाइन बनाकर वीडियो अपलोड किया है। धन्यवाद।